आम आदमी पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal और पार्टी के दूसरे बड़े नेताओं के खिलाफ जांच एजेंसियों ने ताबड़तोड़ कार्रवाई शुरू कर दी है। ऐसे में जांच एजेंसियों की कार्रवाई से आम आदमी पार्टी के नेता बीजेपी के खिलाफ अपनी भड़ास निकाल रहे हैं। आप सांसद Sanjay Singh हर दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जांच एजेंसियों पर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन कोर्ट में वो जांच एजेंसियों के खिलाफ कोई भी सबूत नहीं दे पा रहे हैं। अगर सबूत दे पाते तो Manish Sisodia और Satendra Jain अब तक जेल से बाहर आ चुके होते। हालांकि अब पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal की भी मुसीबत बढ़ गई है। Arvind Kejriwal को भी CBI का बुलावा आ गया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को CBI ने पूछताछ के लिए नोटिस जारी किया है। CBI ने Arvind Kejriwal को रविवार 16 अप्रैल को बुलाया है। Kejriwal से CBI नई शराब नीति मामले में पूछताछ करना चाहती है। ऐसे में आम आदमी पार्टी अब चौतरफा घिरती जा रही है। सवाल है कि क्या Manish Sisodia ने Kejriwal का नाम ले लिया है? अब देखना होगा कि CBI Kejriwal के खिलाफ क्या कार्रवाई करती है। लेकिन CBI के बुलावे के बाद आम आदमी पार्टी की नींद जरूर उड़ गई है। Sanjay Singh से लेकर आपके सभी नेता तिलमिला गए हैं। CBI के समन के बाद आम आदमी पार्टी के नेता Sanjay Singh ने ट्वीट कर निशाना साधा। उन्होंने लिखा, अत्याचार का अंत जरूर होगा। वहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर Sanjay Singh ने कहा कि जिस दिन दिल्ली की विधानसभा में दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने कहा था कि देश के पीएम के दोस्त की कंपनी में लगा हुआ काला धन Narendra Modi का है, उसी दिन मैंने उनसे कहा था कि अगला नंबर आपका है। ये लोग जतन करेंगे पीएम का भ्रष्टाचार दबाने के लिए। सारा पैसा Modi जी का, लाखों करोड़ रुपया। उसी दिन से अरविंद जी के खिलाफ Modi जी ने साजिश रचनी शुरू कर दी और आज समन आ गया। आप सांसद ने कहा कि Modi जी आपकी सरकार और आप भ्रष्टाचार में डूबे हुए हैं। अरविंद जी ने जिसकी शुरुआत विधानसभा से की वो जारी रहेगा। 16 तारीख को Arvind Kejriwal को गिरफ्तार करके जेल में डालने की साजिश रची जा रही है। इस साजिश से Arvind Kejriwal की आवाज रुकने वाली नहीं है। ये एक एक घर में, मोहल्ले में आवाज पहुंचेगी कि आपने मिलकर अपने दोस्त के साथ भ्रष्टाचार किया है। Sanjay Singh ने आगे कहा कि दिल्ली विधानसभा में भाषण के दौरान ये जो साजिश रची गई है उससे आप कार्यकर्ता न झुकने वाले हैं न झुकेंगे, ये लड़ाई जारी रहेगी। तो देखा आपने कैसे समन पर Sanjay Singh तिलमिला गए हैं। वहीं दूसरी तरफ गोवा पुलिस ने भी Arvind Kejriwal को समन जारी कर गुरुवार 27 अप्रैल को पेश होने के लिए कहा है। आपको बता दें कि Arvind Kejriwal के खिलाफ सरकारी संपत्ति और सार्वजनिक जगहों पर अवैध रूप से चुनावी पोस्टर बनाने और लगाने का केस दर्ज है। कुल मिलाकर देखें तो Kejriwal और उनकी पार्टी के कई नेता इस वक्त मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। शराब घोटाले मामले में CBI और ईडी ने शिकंजा कस दिया है। आरोप है कि शराब घोटाले मामले में 100 करोड़ रुपए आम आदमी पार्टी को रिश्वत के तौर पर एडवांस में मिले थे।
शराब घोटाले के एक आरोपी ने Kejriwal का नाम लिया था। यही वजह है कि Kejriwal पर अब शिकंजा कस गया है। वहीं आप सांसद Sanjay Singh भी शराब घोटाले में जांच एजेंसियों के रडार पर हैं। ईडी ने अपनी चार्जशीट में Sanjay Singh का नाम भी शामिल किया है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।